हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का एक और नई क्लास में वेलकम। ये है अपनी english की क्लास। एवरीडे साढ़े सात बजे अपनी ये जो क्लास लगती है, इसमें फ़िलहाल हम कर रहे हैं english की कैप्सूल सीरीज के तहत कंप्लीट रिवीजन। हम पढ़ते हैं summary चैप्टर की और फिर करते हैं इसके question answers. तो आइए आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे lost spring, इसका सेकेंड पार्ट। फर्स्ट भाग इसका हमने कल पढ़ा था। ये जो lost spring है, अनिस जंग के द्वारा लिखी हुई जो ये स्टोरी है, इसमें आज पढ़ेंगे हम Mukesh की कहानी। Mukesh जो है ये फिरोजाबाद के एक बैंगल मेकिंग फैमिली का एक मेंबर है। वो अपनी फैमिली के जो, जो परंपरागत जो उसके जो बिजनेस है उससे हट करके कुछ नया करना चाहता है। वो उससे अलग कुछ अपने आप के, अपने आप अपने पैरों पे खड़ा होकर के एक, एक नई लाइन पे जाना चाहता है। तो आइए पढ़ते हैं उसकी संघर्ष की कहानी। ये कहानी बच्चों लिखी हुई है lost spring stories of stolen childhood में से ली हुई अनिस जंग के द्वारा। तो इसमें हम पढ़ेंगे कि इसमें देखो प्रत्येक दिन जो हम जो चैप्टर होता है उसको जैसे, अ, अलग-अलग डिवाइड करते हैं चैप्टर वाइज, तो मेन हेडिंग वाइज। तो इसी में, इसमें भी हमने ऐसा ही किया है। फर्स्ट जैसे ये रहेगा कि Mukesh insist on being his own master. Mukesh अपना खुद अपना मालिक बनना चाहता है। हमने पढ़ा था ना कि जैसे, अ, पिछले, पिछली जो स्टोरी हमने पढ़ी थी जिसमें Saheb ए जंग जो है बच्चों वो अपना अब, अब, अ, जब उसने एक टी स्टॉल पे काम करना शुरू किया तो उसके बाद वो अपना खुद का मालिक नहीं रहा था। उसे एक टी स्टॉल पे काम करता था, वहां पे जो ये वो जो दूध का जो कैनिस्टर लेके जाता था वो कैनिस्टर अपने बैग के अपेक्षा वो भारी लग रहा था। उसे आठ सौ रुपये वेतन दिया जाता था और दिन का दो टाइम का भोजन दिया जाता था। प्रश्न पूछ आ सकता है इसलिए याद रखना। तो देखो ये Mukesh क्या करता है कि वो अपना खुद का मालिक बनना चाहता है, वो दूसरों पर निर्भर नहीं रहना चाहता, वो दूसरों का गुलाम नहीं रहना चाहता। इसीलिए क्या लिखा है कि Mukesh insist on being his own master. Mukesh wants to be a motor mechanic. Mukesh क्या बनना चाहता है? Mukesh, Mukesh जो है ये एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। ध्यान रखना, यहां से अगर प्रश्न बनता है ऑब्जेक्टिव टाइप का भी आ सकता है, अति लघुत्तरात्मक, लघुत्तरात्मक भी आ सकता है। नेक्स्ट क्या लिखा है? He will learn how to drive a car. वो कार चलाना सीखना चाहता है। आगे क्या है? But his dream looms like a mirage. लेकिन उसका स्वप्न मृग मरीचिका के समान है। मृग मरीचिका क्या होती पता है? जैसे भयंकर धूप होती है और रेगिस्तान में जो मृग होता है उस मृग को उस गर्मी की वजह से, उस तेज धूप की वजह से, सूर्य की किरणों की वजह से बहुत दूर पानी का आभास होता है। वो मृग उस पानी को प्राप्त करने के लिए, पीने के लिए वो दौड़ता है और जैसे आगे जाता है तो और आगे पानी का आभास होता है। एक्चुअली होता नहीं है पानी, उसे आभास होता है, उसे ऐसी फीलिंग होती है कि आगे पानी है। वो उड़ता रहता है, वो दौड़ता रहता है, वो दौड़ता रहता है, लेकिन उसे पानी मिलता नहीं है। ये एक मृग मरीचिका कहते हैं। तो यहां पर ये जो Mukesh है उसका जो स्वप्न है, क्या सपना है? He wants to become a motor mechanic and he wants to learn how to drive a car. तो ये एक, एक मृग मरीचिका के समान है, इसे याद रखना है, like a mirage. He lives in a dusty street of Firozabad. कहां रहता है वो? फिरोजाबाद की उन तंग भद्दी गलियों में, गंदगी से भरी हुई, गंदगी से सटी हुई गलियों में रहता है। The town is famous for its bangles. और ये जो टाउन है, ये जो फिरोजाबाद है, ये किसके लिए जाना जाता है? ये अपनी चूड़ियां बनाने की इंडस्ट्री है, यहाँ पे उद्योग है। ये भारत का चूड़ी बनाने का सेंटर है, केंद्र है। अलग-अलग कलर की, अलग-अलग डिजाइन की चूड़ियां बनती है यहाँ पे, है ना। खूब सारी, ढेरों सारी चूड़ियां जो है वो यहाँ पे बनती है। And every other family is engaged in making bangles. और यहाँ का प्रत्येक दूसरा, अ, परिवार, एक परिवार को छोड़ के हर दूसरा परिवार जो है वो इसी में लगा हुआ है। एंगेज का मतलब होता है किसी काम में लगा हुआ होना। किस काम में लगा हुआ है? इन मेकिंग बैंगल्स, बैंगल्स बनाने में लगा हुआ है। It is the centre of India's glass blowing industry. और ये भारत का कांच उद्योग का केंद्र है। कांच की जो चूड़ियां बनती है ना, तो ये भारत का कांच उद्योग का क्या है? केंद्र है। Families have spent generations making bangles for women. और यहां पर परिवारों ने अपनी पीढ़ियां बिता दी है। कई परिवार कई पीढ़ियों से ये काम करते आ रहे हैं। फैमिलीज ने महिलाओं के लिए, किसके लिए चूड़ियां बनाते हैं? बैंगल्स फॉर वीमेन, भारतीय महिलाओं के लिए। And Mukesh family is among them. Mukesh का परिवार भी उन्हीं परिवारों में से एक है जो परिवार महिलाओं के लिए चूड़ियां बनाने का काम करता है। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहां पे क्या लिखा हुआ है कि 20,000 children work in glass furnaces. 20,000 बच्चे जो है वो इन कांच की भट्टियों में काम करते हैं। About 20,000 children work illegally, गैर कानूनी रूप से। कैसे काम करते हैं बच्चों? गैर कानूनी रूप से। क्यों? क्योंकि बच्चों का गैर कानूनी जो बच्चे होते हैं उनसे, अ, कार्य करवाना जो है वो अपराध माना गया है हमारे कानून में, और इसीलिए इन बच्चों से भी काम नहीं करवाया जा सकता, लेकिन गैर कानूनी रूप से ये बच्चे काम करते हैं। इन द ग्लास फर्नेस, कांच की भट्टियों में, विथ हाई टेम्परेचर, बहुत ज्यादा तापमान पर। They live in stinking lanes, वो बदबू वाली गलियों में रहते हैं, बदबू से भरी हुई। स्टिंकिंग लेंस का मतलब होता है बदबू, तो बदबू वाली गलियों में जो है ये लोग रहते हैं। They are choked with garbage, और ये बदबू वाली जो गलियां हैं ये कचरे से भरी हुई हैं, यहाँ कचरे के ढेर लगे हुए हैं चारों तरफ। Their homes are hovels with crumbling walls, और इनके जो मकान बने हुए हैं ना, ये लड़खड़ाती हुई दीवारें या टूटी फूटी दीवारें या इस प्रकार की दीवारें बनी हुई हैं। And they have no windows, और उनके घरों में किसी प्रकार के विंडोज है ही नहीं, खिड़कियां है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि मकान एक दूसरे से सटे हुए हैं। विंडोज कहाँ मिलेगा? साइड में मकान, इधर मकान, पीछे मकान, आगे मकान, तो बिल्कुल भी वहां पे जो है वो हवा आने की कोई स्थिति नहीं है, कोई कंडीशन नहीं है, एयर बिल्कुल भी वहां पे नहीं है।
नेक्स्ट लिखा है कि they are crowded with families of humans and animals. और यहाँ पे जो परिवार रहते हैं, जो लोग यहाँ पे रहते हैं, उन लोगों के साथ में कौन है? पशु भी हैं और मनुष्य भी हैं, दोनों एक साथ रहते हैं। बाहर पशु बांधे हुए हैं, पालतू पशु जो घरों में पालते हैं वो पशु भी अपने साथ ही रखते हैं और वहीं पर लोग भी साथ में रहते हैं। They, the elder of the family is a poor bangle maker. अब परिवार का जो सबसे बड़ा सदस्य है वो चूड़ी बनाने वाला एक गरीब बुजुर्ग है। He has failed to renovate his house. और उसकी कंडीशन कैसी है? वो जीवन भर चूड़ियाँ बनाता रहा, लेकिन वो आज तक अपने मकान को रिनोवेट नहीं कर पाया, मकान को नवीन नहीं बना पाया, मकान का नवीनीकरण नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि इतनी आमदनी नहीं है। जो थोड़े बहुत आमदनी होती है उससे केवल परिवार का गुजारा चल जाता है। Nor has he been able to send his two sons to school. और वो न अपने दोनों बच्चों को स्कूल भेज पाया। वो जीवन भर काम किया, न तो उससे मकान रिनोवेट हुआ और न ही वो अपने दो पुत्रों को स्कूल भेज पाया, क्योंकि पैसा नहीं था तो कहाँ से भेजेगा। And he knows nothing except the art of making bangles. और वो चूड़ियाँ बनाने की कला के अलावा कुछ भी नहीं जानता। उसने केवल इतना सीखा है चूड़ी बनाना, इसके अलावा वो कुछ भी नहीं जानता। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा पॉइंट है बच्चों, नेक्स्ट जो हमारा डिवीजन हमने किया है वो है कि end of losing their eyesight, आँखों की रोशनी का गायब होना। अब आप सोचिए कि छोटे-छोटे बच्चों से जब इन गर्म भट्टियों में काम करवाया जाता है, जहाँ बिल्कुल भी रोशनी नहीं है, केवल उस लाइट की, प्रकाश की रोशनी, भट्टी के ताप के सामने बैठ करके लगातार कांच को ज्वाइंट करने का काम किया जाता है, तो रोशनी कहाँ से बच्चों रहेगी आँखों में। तो क्या लिखा हुआ है कि Mukesh's grandmother has watched her own husband go blind with the dust from polishing the glass. ये जो ग्लास होता है ना, उस, उस कांच को, उस ग्लास को क्या होता है, अलग-अलग उस पर कलर किया जाता है, अलग-अलग उस पर पॉलिश की जाती है कलर की। क्यों? क्योंकि अलग-अलग कलर की चूड़ियाँ बनाने के लिए। तो पॉलिश करने से जो डस्ट उड़ती है वो डस्ट आँखों में जाती है, वो डस्ट श्वास के साथ हमारे शरीर में जाती है, फेफड़ों में जाती है, तो उससे हजारों प्रकार की बीमारियाँ होती है। और वो डस्ट आँखों में जाने की वजह से Mukesh की दादी ने अपने पति को स्वयं अपनी आँखों के सामने उसे अंधे होते हुए देखा है, यानी Mukesh के दादा को अंधा होते हुए देखा है। But they can not give up God giving lineage. अब इस बैंगल मेकिंग को ये क्या कहते हैं? बैंगल मेकिंग को भगवान का दिया हुआ एक प्रकार का काम मानते हैं, गॉड गिवन लीनिएज मानते हैं, इसे वंश परंपरा मानते हैं अपनी। और ये लोग इतना परेशानियों के बावजूद भी इसे त्याग नहीं सकते, क्योंकि अगर इन्होंने इस काम को छोड़ दिया तो फिर दूसरा काम करेंगे क्या, इनके पास है ही नहीं। और पहले बताया ना लेखिका ने कि हर दूसरा परिवार इस काम में लगा हुआ है, हर व्यक्ति, हर परिवार का हर सदस्य केवल और केवल चूड़ियाँ बनाने में लगा हुआ है। अगर ये लोग इस काम को छोड़ देते हैं तो दूसरा इनके पास कोई काम ही नहीं है। और इस प्रकार का सिस्टम बना हुआ है कि वो लोग छोड़ ही नहीं सकते इस काम को।
They have been born in the caste of bangle makers. क्यों? क्योंकि ये चूड़ी बनाने वाली जाति में पैदा हुए हैं, इसलिए इन्हें ये काम करना पड़ेगा। इन एवरी अदर हाउस, प्रत्येक दूसरे घर में, in every street of Firozabad, Firozabad की प्रत्येक गली में, one can see bangles of each and all colours. कोई भी व्यक्ति हर प्रकार की चूड़ियाँ देख सकता है, हर प्रकार के कलर की, हर प्रकार की साइज की, हर टाइप की चूड़ी आप देख सकते हो। कहां देख सकते हो? फिरोजाबाद की प्रत्येक गली में, फिरोजाबाद के प्रत्येक दूसरे घर में। They are piled on hand carts pushed by young man. और ये जो चूड़ियां होती है, ये एक प्रकार से, अ, जो, जो कार्ट होती है, हाथ से चलाने वाली वाली जो गाड़ियां होती है ना, लॉरी जिसे अपन बोलते हैं, चार पहिए की, उस पे ढेर लगे हुए हैं चूड़ियों के, उस पे डाली हुई है और उसको कोई युवा आदमी धक्के मार मार करके आगे चलाता है और चूड़ियां बेचता है, उसको सरकाता है और चूड़ियां बेचता है। Next, in dark hutments, in dark hutments sits boys and girls with their fathers and mothers welding pieces of colored glass into circle of bangles. अब जो ये, ये जो हटमेंट्स हैं, ये जो अंधेरी झोपड़ियां हैं, जो अंधेरी उनके मकान का एक ढांचा जो है, उसमें लड़के और लड़कियां दोनों अपने माता और पिता के साथ बैठ करके कांच के इन टुकड़ों को वेल्ड करते हैं, अलग-अलग कलर के कांच के टुकड़ों को वेल्ड करके और उन्हें गोल बनाते हैं। मतलब कांच का जो टुकड़ा है उसको उस भट्टी में तपा के और फिर चिपकाए, तपा के चिपकाए, तपा के चिपकाना, ये ऐसे ये सारा काम करते हैं। The bangles symbolize an Indian women's सुहाग। ये चूड़ी जो है ना, बैंगल का मतलब होता है चूड़ी, तो ये चूड़ी क्या है बच्चों? ये भारतीय महिला के सुहाग का प्रतीक है, है ना, सुहाग का प्रतीक है, भारतीय महिला का सौभाग्य माना जाता है, सुहाग का प्रतीक है। They symbolize auspiciousness in marriage, ये शुभ विवाह का एक प्रतीक माना जाता है। नाउ आगे बढ़ते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले बता दूं बच्चों, अगर कोई नया बच्चा जो क्लास को पहली बार देख रहा है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक जरूर करिए। हमारे पुराने बच्चे तो बहुत ही इंटेलिजेंट हैं, रोज क्लास ज्वाइन करते हैं, निश्चित रूप से वो वीडियो को लाइक कर देते हैं और आपको शेयर भी करना है। साथ ही साथ अगर कोई नए बच्चे हैं तो हमारे क्लास का जो टाइम रहता है वो इस प्रकार रहता है कि एक छः बजे सुबह सुबह हमारे जल्दी जो क्लास रहती है वो रहती है हिंदी अनिवार्य की। यह है हिंदी अनिवार्य की मॉर्निंग में जल्दी क्लास रहती है बच्चों। इसके बाद सात बजे सुबह जो है वो रहती है हिंदी साहित्य की क्लास, यह है हिंदी साहित्य की क्लास। इसके अलावा शाम को हमने एक क्लास और शुरू करी है इतिहास की, इतिहास की जो हमने क्लास शुरू करी है, इस इतिहास की क्लास में हम अब कर रहे हैं मॉडल पेपर्स का सॉल्यूशन। मॉडल पेपर्स का सॉल्यूशन और कंप्लीट जो है वो एक एक करके हम सभी मॉडल पेपर्स को देखने वाले हैं। इसके अलावा हमारे सात बजे रहती है पॉलिटिकल साइंस की क्लास इवनिंग में बच्चों, ये इवनिंग की हमारी क्लास है सात बजे पॉलिटिकल साइंस की क्लास। इसके अलावा हमारी क्लास होती है बच्चों साढ़े सात बजे english की क्लास रहती है, साढ़े सात बजे english की कैप्सूल सीरीज है जिसमें हम चैप्टर वाइज summary पढ़ते हैं। इसके अलावा फिर हमारी एक क्लास रहती है बच्चों साढ़े आठ बजे, साढ़े आठ बजे की जो हमारी क्लास है उसमें हम ज्योग्राफी के मॉडल पेपर्स कर रहे हैं। तो ये हमारी क्लासेस हैं, टाइम नोट करिएगा। इसके अलावा हमारा ऐप है जहां पे सारे model papers, courses, education rise नाम से बच्चों, education rise, R I S E, ये जो Education Rise नाम का ऐप है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, यहां पर आपको मिलेंगे सारे कोर्सेज। और कोर्सेज बता दूं, वैसे तो हमारी फीस है नाइन्टी नाइन रुपए, लेकिन फिलहाल अभी ऑफर चल रहा है दो दिन। अगर आप दो दिन में कोई भी कोर्स परचेज करते हो तो आपको कोर्स के नीचे वहां पे जब पे नाउ पे क्लिक करते हो तो वहां एक कूपन मिलेगा, उस कूपन पे क्लिक करते ही आपकी जो नाइन्टी नाइन रुपीज या हंड्रेड रुपीज की जो फीस है वो हो जाएगी सिक्सटी रुपीज। तो अभी आप साठ रुपए में हमारा कोई भी फुल कोर्स ले सकते हो। इसके अलावा मॉडल पेपर्स हैं, प्रत्येक सब्जेक्ट के हम मॉडल पेपर्स देते हैं only ten twenty, twenty, twenty one rupees में दस मॉडल पेपर्स रहेंगे। हमारे टेस्ट सीरीज हैं, हमारे नोट्स हैं, सब्जेक्ट वाइज नोट्स हैं, वे ओनली ग्यारह रुपए में हम आपको अवेलेबल कराते हैं। तो इस तरीके से बच्चों मिनिमम चार्ज पर हम आपको फुल फैसिलिटी, फैसिलिटी देते हैं। ये टोटल आपकी एग्जाम की डेट तक रहेगी कंप्लीट कोर्सेज की वैलिडिटी। और नंबर नोट कर लीजिए, हमारा नंबर है बच्चों nine zero seven nine six double two nine eight nine, ये है हमारा, ये हमारा नंबर है। आगे बढ़ते हैं, देखो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या लिखा हुआ है कि mind numbing toil, mind numbing toil. और बच्चों चलिए, हाँ लास्ट है तो इसको पढ़ लेते हैं क्योंकि अब टाइम हो रहा है क्लास का। तो देखो आगे क्या लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा जल्दी करवाऊंगा। माइंड नंबलिंग टॉयल मतलब इतना दिमाग को थका देने वाला, बहुत ही जटिल, बहुत ही लगातार किया जाने वाला कार्य। Little has moved with time in Firozabad, समय के साथ बहुत कम बदलाव हुआ है, ज्यादा कोई बदलाव नहीं हुआ है। Years of mind numbing toil has killed the initiatives of young, लगातार काम करते रहने से, वर्षों से काम करते रहने से जो युवा लोग हैं उनमें पहल करने का जो भाव है, इनिशिएटिव का जो जो एक, जो इनकी ताकत थी वो समाप्त कर दी, वो खत्म कर दी है। They cannot organise themselves into a cooperative, अब वो संगठित नहीं हो सकते, संगठित होने की हिम्मत ही नहीं है उनमें। एक अपना एक समूह बना करके कोई जो है ये चंगुल जो एक प्रकार के एक सर्कल बना हुआ उस सर्कल से बाहर निकलने का प्रयास ही नहीं कर सकते। मिडिल मैन एक्सप्लॉइट देम, जो मिडिल मैन है, जो मध्यस्थ हैं, उन लोगों ने इसको बर्बाद कर दिया है।
There is no leader among them. ये चूड़ियां बनाने वाले जो फैमिली है इनमें इनका कोई भी नेतृत्व करने वाला नहीं है, क्योंकि इनको संगठित ही नहीं होने दिया जाता। जब व्यक्ति संगठित नहीं होना होता है, जब व्यक्ति आपस में जो है वो जुड़ाव जब नहीं होता है, तो वो लोग फिर एकीकृत होकर के अपना उद्धार, उद्धार नहीं कर सकते, अपना उत्थान नहीं कर सकते। आगे क्या लिखा है कि देयर आर टू वर्ल्ड्स, यहाँ पे सिर्फ दो संसार हैं। कैसे? One is the world of bangle makers, एक दुनिया तो है चूड़ियां बनाने वाले लोगों की। They are caught in a web of poverty, और ये जो लोग हैं ना, चूड़ियां बनाने वाले जो लोग हैं, ये गरीबी में जकड़े हुए हैं। There is another world of middle of money lender, दूसरा एक और संसार है, एक वर्ल्ड तो है जो बैंगल मेकर्स का है, दूसरा संसार है जिसमें मनी, मनी लेंडर्स हैं, मतलब कि जिसे हम कह सकते हैं सूदखोर, जो ब्याज पर पैसा उधार देते हैं, मिडल मैन जो मध्यस्थ हैं, एंड पुलिसमैन जो पुलिस वाले हैं, हु फ्लीज देम, ये सब मिलकर के इनको, ये बैंगल मेकर्स जो हैं इनको लूटते हैं, इनको बर्बाद करते हैं। Mukesh eyes are full of hope, लेकिन Mukesh की आंखों में एक आशा है, एक होप है। क्या होप है? He choose to be to be different from he others, वो दूसरे लोगों से कुछ अलग करना चाहता है, वो दूसरे लोगों से भिन्न कुछ करना चाहता है। He wants to be a motor mechanic, पहले पढ़ा ना, वो मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। The narrator ask him if he dreams of flying a plane. अब लेखिका उससे, अनीस जंग उससे पूछती है कि भाई तुम मोटर मैकेनिक बनना चाहते हो, अच्छी बात है, तुम एक कार ड्राइवर बनना चाहते हो, अच्छी बात है, बट क्या तुमने कभी सोचा है कि क्या तुम प्लेन भी उड़ाना, उड़ाना चाहते हो, क्या तुम्हारा सपना है? ही साइलेंटली सेज नो, वो कहता है नहीं। He is content to dream of cars, वो कार का सपना देख करके संतुष्ट है। That move down the street of his town, क्योंकि कारें उसकी गलियों से होते हुए गुजरती देखी है उसने, फिरोजाबाद की गलियों में कारें गुजरती देखी है। लेकिन few planes fly over Firozabad, और फिरोजाबाद के ऊपर से शायद ही कोई प्लेन कभी गुजरा हो, शायद ही ऊपर से कोई प्लेन गया गुजरा हो और इसने शायद ही देखा हो, मतलब ना के बराबर प्लेन गुजरते हैं, इसलिए उसने केवल सपना देखा है कार चलाना सीखना और एक मोटर मैकेनिक बनना। तो बच्चों ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने पढ़ा है कंप्लीटली, हमने पढ़ा है इस चैप्टर को lost spring, stories of stolen childhood, written by Anees Jung. दो पार्ट में हमने दोनों कहानी को पूरा किया है। कैसे लगी ये क्लास आपको कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।